हेलो फ्रेंड्स, मैं Devendra Arya और आज हम बात करेंगे प्रश्न बैंक 2021-22 अंग्रेजी विषय कक्षा 9। जैसा कि आपको पता है कि हम कक्षा 9th की इंग्लिश की question bank को अपने चैनल के माध्यम से कंप्लीट कर रहे हैं और आपको पता है कि दो अनसीन पैसेज आते हैं आपके सेक्शन ए में रीडिंग कॉम्प्रेशन में, और वो जो दोनों अनसीन पैसेज आएंगे वो इसी question bank में से आने वाले हैं। तो इन अनसीन पैसेज को हमें है ना बहुत अच्छे से सॉल्व करना है क्योंकि एग्जाम में हमको ये सॉल्व करना है। तो देख लेते हैं, हमने जो है तीन अनसीन पैसेज कंप्लीट कर लिए हैं और आज के वीडियो में हम चौथा अनसीन पैसेज करने वाले हैं। तो ध्यान से समझिए, अनसीन पैसेज है मैरी क्यूरी के बारे में, जो कि बहुत ही प्रसिद्ध एक साइंटिस्ट थी, वैज्ञानिक थी। तो बात करते हैं, Marie Curie was one of the most accomplished scientist in history. Marie Curie science की हिस्ट्री में यानी कि इतिहास में बहुत ही अकम्प्लिश्ड साइंटिस्ट मानी जाती थी, यानी कि बहुत ही ज़्यादा संपन्न, जिन्हें कह-, कहा जाए कि पूर्ण रूप से या पूर्णतः जो वैज्ञानिक थी, ऐसी वैज्ञानिक थी। Together with her husband Pierre, और उनके हस्बैंड के साथ में जिनका नाम क्या था, पियरी था, शी डिस्कवर्ड रेडियम। उन्होंने किसकी खोज की थी? रेडियम की खोज की थी। An element widely used for treating cancer, एक ऐसा एलिमेंट, एक ऐसा तत्व जिसको है ना कैंसर के इलाज में इस्तेमाल किया जाता है। And studied uranium and other radioactive substances, और इसके बाद में उन्होंने यूरेनियम के बारे में अध्ययन किया और दूसरे रेडियोधर्मी पदार्थ के बारे में भी अध्ययन किया। Pierre and Marie had an amicable collaboration. Pierre उनके जो पति थे उनमें और मेरी के बीच में बहुत ही एमिकेबल कोलैबोरेशन था, यानी कि बहुत ही मैत्रीपूर्ण संबंध था, है ना, एक दूसरे की बहुत मदद करते थे, एक दूसरे को बहुत अच्छे समझते थे। Marie was born in 1867 in Warsaw, Poland. Marie का जो जन्म था वो पोलैंड में हुआ था, वर्सोवा स्थान पर 1867 में। Where her father was a professor of physics, जहां पर उनके पिताजी फिजिक्स के प्रोफेसर थे। At an early age, early age यानी कि बचपन से ही, she displayed a brilliant mind and a casual personality. उन्होंने एक जो है ब्रिलियंट माइंड का डिस्प्लेड किया, डिस्प्ले यानी कि प्रदर्शन किया, मतलब उनका जो दिमाग था वो बहुत ही शानदार बुद्धि थी उनके अंदर। एंड ए कैजुअल पर्सनालिटी, और उनकी जो पर्सनालिटी थी, उनका जो व्यक्तित्व था बहुत ही कैजुअल था। कैजुअल यानी कि आ, आ, कुछ भी किसी भी चीज के बारे में है ना कभी ना कभी बोलते रहना, है ना, अध्ययन करते रहना, उसके पीछे पड़ जाना, इस प्रकार की उनकी पर्सनालिटी थी। Her great exuberance for learning prompted her to continue with her study after high school. और उनका जो ग्रेट एक्सुबरेंस था, एक्सुबरेंस का अर्थ होता है अधिकता, किस चीज की अधिकता थी उनके अंदर, लर्निंग, सीखने की। Prompted her to continue with her study after high school. Prompted का अर्थ होता है प्रेरित करना।
इस बुद्धि के कारण, इस एटीट्यूड के कारण, अधिक ज़्यादा सीखने की उनकी जो है ना प्यास थी, उसके कारण उस चीज़ ने उनको प्रेरित किया कि वो हाई स्कूल के बाद में भी अपनी पढ़ाई जारी रखे। शी बिकेम डिसग्रंटल्ड, वो बहुत ही डिसग्रंटल्ड हो गई। डिसग्रंटल्ड का अर्थ होता है बहुत ही गुस्से में हो गई, बहुत ही नाखुश हो गई, है ना, असंतुष्ट हो गई। However when she learn that the university in Warsaw was closed to women, जब उन्होंने ये पाया, जब ये उनके सामने तथ्य आया कि जो वर्सोवा है, जो जगह है, वर्सोवा शहर है, वहाँ की यूनिवर्सिटी में महिलाओं को पढ़ने की इजाज़त नहीं है, महिलाओं के लिए वो यूनिवर्सिटी बंद हो गई। सोचो वर्सोवा की जो यूनिवर्सिटी थी वहाँ पर महिलाओं को पढ़ने पर पाबंदी थी। जब उन्होंने सुना तो वो बहुत ही नाखुश हो गई, यानी बहुत गुस्से में हो गई। Determined to receive a higher education, और आगे की पढ़ाई करने के लिए उन्होंने निश्चय क्या किया कि she defiantly left Poland in 1891, entered the Sorbonne. उन्होंने क्या किया, डिफाइएंटली, डिफाइएंटली का अर्थ होता है बेखौफ होकर, बेधड़क होकर उन्होंने क्या किया, पोलैंड को छोड़ दिया अठारह सौ इक्यानवे में और कहाँ चले गए, सरबन चले गए। सरबन यानी कि एक जगह का नाम है, एक शहर का नाम है, फ्रेंच यूनिवर्सिटी है वहां पर, यानी कि फ्रांस चली गई। उन्होंने पोलैंड को छोड़ दिया और सरबन चल गई। और किस यूनिवर्सिटी में चली गई, फ्रेंच की। Where she earned her masters degree and doctorate in physics, जहां पर उन्होंने अपनी मास्टर की डिग्री पूरी की और अपनी डॉक्टरेट की, है ना, किया। उन्होंने किस में डॉक्टरेट किया, फिजिक्स में डॉक्टरेट किया। तो ये मैरी क्यूरी के बारे में पैसेज था जिसमें हमने जाना कि मैरी क्यूरी बचपन से ही बहुत ही विलक्षण बुद्धि की, है ना, जो है लड़की थी और आगे जाकर वो साइंटिस्ट बनी, है ना। उन्होंने जो है किसकी खोज की, रेडियम की खोज की, यूरेनियम के बारे में भी उन्होंने बहुत जानकारी जो है अध्ययन किया। और इसके बाद में उनका जो बचपन था, है ना, जिस जगह पर वो जन्म उनका हुआ था वहाँ पर महिलाओं को पढ़ने की जो है आज़ादी नहीं थी, पाबंदी थी, तो उन्होंने उस जगह को ही छोड़ दिया, है ना। चलिए अब क्वेश्चन की बात कर ली जाए कि अब कौन कौन से क्वेश्चन हमको करना है कि where did Marie earn her masters degree from. Mary ने अपनी मास्टर की डिग्री जो है वो कहाँ से की, तो अभी हमने पढ़ा उन्होंने कहाँ से की, अ यूनिवर्सिटी इन सॉर्बन, ठीक है, सॉर्बन की यूनिवर्सिटी में से उन्होंने उनकी मास्टर की डिग्री की। देखो है ना, यहाँ पर लिखा था ना ये सॉर्बन फ्रेंच यूनिवर्सिटी, तो यहाँ पर फ्रेंच नाम नहीं लिखा है, सिर्फ यूनिवर्सिटी बताइए कौन सी यूनिवर्सिटी, सॉर्बन की। सेकेंड है what was Mary's father, Mary के पिताजी क्या थे, तो उनके पिताजी क्या थे, है ना, प्रोफेसर ऑफ फिजिक्स थे, तो यहाँ पर क्या आएगा, प्रोफेसर आएगा। थर्ड है Marie left Poland and travel to France to enter the Sorbonne. Mary ने जो है पोलैंड को छोड़ दिया और फ्रांस चली गई और सॉर्बन में एंटर किया, तो किस प्रकार किया, तो यहाँ पर सी वाला आंसर आएगा बोल्डली। बोल्डली ने बहुत ही बेधड़क बेखौफ होकर बहादुरी के साथ। यहाँ पर एक शब्द आया था डिफाइएंटली, तो डिफाइएंटली का अर्थ भी यही होता है जो बोल्डली का अर्थ होता है, ठीक है। चलिए चौथा क्वेश्चन है Marie Curie's doctorate was in which academic discipline? Marie Curie की जो डॉक्टरेट की उपाधि थी वो किस, है ना, एकेडमिक डिसिप्लिन में थी, तो किसमें डॉक्टरेट किया था उन्होंने? यहाँ पर हमारे पास आंसर है डॉक्टरेट इन फिजिक्स, तो यहाँ पर फिजिक्स आएगा। ठीक है, पांचवा क्वेश्चन है write the noun form of the word discover. Discover की नाउन फॉर्म क्या होती है? तो डिस्कवर की नाउन फॉर्म होती है डिस्कवरी, है ना, डिस्कवरी यानी खोज होती है। तो फ्रेंड्स आई होप ये पैसेज आपको समझ में आ गया होगा। यदि पैसेज एग्जाम में आता है तो आप डेफिनेटली 5 आउट ऑफ 5 मार्क्स लेकर आएंगे। इस प्रकार के और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, आपको सारे अनसीन पैसेज के वहां पर सॉल्यूशन मिल जाएंगे। Thank you very much for watching, धन्यवाद। लाइक जरूर करना और अच्छे से कमेंट करना।